हेलो डियर दोस्त, gravitation का एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं। If radius of earth reduces by 4%, अगर अर्थ की रेडियस को हम 4% कम कर दें और डेंसिटी को वही रहने दें, remains the same, then find escape velocity change. देखो यार, सबसे पहले तो आपको escape velocity का फॉर्मूला पता होना चाहिए। अर्थ की रेडियस अगर आर है तो जो escape velocity होती है इसका फॉर्मूला होता है रूट टू जी आर. ये जो जी होता है ना ग्रेविटी, इसके अलग अलग फॉर्मूले होते हैं, जैसे मास की फॉर्म में तो G M upon R square होता है, लेकिन अगर अर्थ की डेंसिटी की फॉर्म में इसका फॉर्मूला लिखते हैं तो वो होता है four by three pi G R rho. यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पाई तो कांस्टेंट है, फोर बाई थ्री भी कांस्टेंट है, जी यूनिवर्सल gravitation कांस्टेंट है, आर अर्थ की रेडियस है और रो डेंसिटी है। क्योंकि डेंसिटी को आपको सेम बोल रखा है, यहाँ पे टू जी इंटू आर, मैं इस जी की जो वैल्यू है ना, ये वाली वैल्यू, ये उठा के, ये वाली वैल्यू उठा के यहाँ पे पुट करने वाला हूँ। अगर मैं वैल्यू यहाँ पे रख देता हूँ तो देखो इसका वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या बनता है, four by three pi G R and rho. अच्छा, ये जो फॉर्मूला हमारे पास में बना है, अब इसमें देखो टू तो एक कांस्टेंट है, फोर भी कांस्टेंट है, थ्री भी कांस्टेंट है, पाई भी कांस्टेंट है, जी भी कांस्टेंट है और डेंसिटी भी कांस्टेंट है, और एक ये वाला आर भी है यहाँ पे, है ना, ध्यान रहे, इसको मत भूल जाना। ये वाला आर तो ये है, है ना, और ये वाला आर वो है जो इस फॉर्मूले से आया है। बाकी सब चीज़ें तो कांस्टेंट है यार, लेकिन ये आर रह गया और ये आर रह गया, तो आर और आर मल्टीप्लाई होकर आर स्क्वायर हो गया। मैं इसे लिख सकता हूँ कि escape velocity is proportional to R square का रूट, तब escape velocity is proportional to radius हो गया। अब इस रेडियस को मैंने 4% घटाया, ये जो मैंने 4% का चेंज किया है ये अप टू 5% का चेंज है। और आपको पता है कि परसेंटेज चेंज के क्वेश्चन में अप टू 5% के क्वेश्चंस में हम लोग एरर मेथड लगा देते हैं कि जो भी पावर होती है उसको यहाँ पे उतार दिया जाता है, delta V upon V is equals to delta R upon R. तो क्योंकि मैंने रेडियस को 4% घटाया है, घटाने का मतलब माइनस, तो यहाँ पर अगर माइनस का साइन आया है, माइनस चार परसेंट घटाया तो इसके वेलोसिटी भी 4% कम हो जाएगी। तो the correct answer of this question is reduces by 4%। Third is the correct answer of this question. Thank you so much and God bless you. खूब मेहनत करो, खूब प्रैक्टिस करो, खूब रिविजन्स करो, सिलेक्शन जरूर होगा।